तो climate में पहला टॉपिक ही है टेम्परेचर। टेम्परेचर क्या है? टेम्परेचर एक मेजर है। किस चीज का मेजर है? डिग्री ऑफ हॉटनेस और coldness of a body. Sir ये तो, हाँ, ये तो एक फिजिकल डेफिनेशन है। तो हमारे पास भी, यस, हमारे आसपास भी, क्योंकि ज्योग्राफी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो हमारे आसपास भी क्या हो रहा है, हर वक्त टेम्परेचर चेंज हो रहा है। तो टेम्परेचर प्लेस टू प्लेस और रीजन टू रीजन चेंज हो रहा है। मुझसे एग्जांपल पूछोगे तो मैं आपको एग्जांपल दूंगा राजस्थान के एक शहर बाड़मेर का। बाड़मेर में टेम्परेचर पहुंच जाता है 48 डिग्री गर्मी के दिनों में और समटाइम्स 50 डिग्री। समर्स का टेम्परेचर देख लीजिए। और उसी दिन जिस दिन बाड़मेर में 50 डिग्री टेम्परेचर चल रहा होता है, पहलगाम में जो कि कश्मीर में है वहां पे टेम्परेचर सिर्फ 22 डिग्री है। तो क्या शो करना चाहते हैं हम? बताना चाहते हैं एक्सट्रीम्स ऑफ टेम्परेचर। एक ही कंट्री है, इंडिया ही है, पर आप देखिए कितनी वैरायटी ऑफ टेम्परेचर है। एक जगह बहुत गर्म है बाड़मेर, और एक जगह पहलगाम जो कि कश्मीर में है वो बहुत सर्द है। एक और एग्जांपल देखें टेम्परेचर का, द्रास। द्रास एक माउंटेनियस रीजन है कश्मीर का, वहां पर, वहां पर टेम्परेचर माइनस फोर्टी डिग्री चला जाता है विंटर्स में। जस्ट इमेजिन, जीरो से भी माइनस डिग्री नीचे। तो क्या है टेम्परेचर का वेरिएशंस? देखिए जब टेम्परेचर चेंज होते हैं तो आपको क्लाइमेटिक कंडीशंस भी वहां पर क्या होने लगती हैं, चेंज होने लगती हैं। केरला का एग्जांपल लेता हूं। केरला, हाँ, आपका एक इंपॉर्टेंट स्टेट जो सदर्न स्टेट है केरला, कहते हैं ना गॉड्स ओन कंट्री केरला। तो केरला का Climate कैसा है? ट्रॉपिकल Climate है जी। ट्रॉपिकल मतलब होता है जो प्लेसेस जहां पर एक्सट्रीम्स ऑफ टेम्परेचर होता है, समर जहां पे बहुत गर्म होता है, ऐसे प्लेसेस में आप कहते हो tropical climate. Hot and wet type का Climate होता है यहां पर ट्रॉपिकल में। जबकि आप क्या करोगे, क्या मैंने कहा हॉट एंड वेट, ठीक लिखा है, ऐसे प्लेस को कहते हैं ट्रॉपिकल Climate. केरला में Rainfall भी बहुत होती है साउथ वेस्ट Monsoon से, और केरला नियर द इक्वेटर है तो गर्म भी है, तो ट्रॉपिकल Climate. जबकि आप पंजाब की बात करोगे, दिल्ली की बात करोगे और भी नॉर्दर्न स्टेट्स की बात करते हैं, तो आप देखोगे वहां पर कॉन्टिनेंटल Climate है। कॉन्टिनेंटल Climate में क्या होता है, सर्दी में बहुत सर्द, विंटर वेरी कोल्ड और summer very hot, extremes of temperature होता है। तो इसी तरीके से आपके पूरी कंट्री में क्या हो रहा है, टेम्परेचर वेरिएशंस हैं। एक एग्जांपल और पढ़ लेते हैं। हाँ, एक एग्जांपल है कारगिल का। कारगिल में टेम्परेचर माइनस फोर्टी डिग्री तक चला जाता है, जो कि अगेन वेरी लो टेम्परेचर है in the month of December. और जबकि केरला में टेम्परेचर कभी भी, केरला में टेम्परेचर कभी भी हाँ माइनस में नहीं पहुंचता है। Temperature is always yes in positive twenty to twenty two degree. तो क्या कहना चाहते हैं, हमारे देश में वाइड वेरिएशंस ऑफ टेम्परेचर है। अब आता है किस किस फैक्टर्स पे Climate डिपेंड करता है। Climate.
सबसे पहले वर्ड आता है कि climate सर है क्या? क्या वेदर, सीजन, climate तीनों एक चीज है? क्या कहते हो? अगर मैं आपसे पूछूं कि आज कैसा दिन रहा, आज का दिन रेनी था, आज का दिन सनी था, तो ये क्या बता रहे हो आप मुझे? डे टू डे के एयर और एटमॉस्फेयर के मुझे फिनोमिना तुम बता रहे हो। यही तो है, यही है वेदर। ठीक है, इसे हम वेदर कहते हैं। आप जो रोज के परिवर्तन को बता रहे हो आसपास के, तो वो आप क्या बता रहे हो मुझे? वेदर बता रहे हो। तो सीजन क्या होता है? सीजन एक लॉन्ग पीरियड तक क्या चलने वाला फिनोमिना है। ये क्या होता है सर? जैसे समर सीजन, हाँ, तीन महीने चार महीने तक क्या होता है, सन आपके डायरेक्टली ओवरहेड होता है, गर्मियां बहुत होती हैं, आप इसको कहते हो समर चल रहा है। उसी तरह से Monsoon सीजन, तो पार्ट ऑफ द ईयर है जिसमें सेम वेदर फिनोमिना रहते हैं, उसे कहते हो सीजन। अब इससे बड़ा कर देते हैं, अप्रॉक्सीमेटली थर्टी इयर्स के एवरेज ऑफ वेदर कंडीशन को कहते हैं जी climate. तो वेरी लॉन्ग पीरियड तक जो सेम वेदर कंडीशन किसी एक एरिया में, किसी एक रीजन में, किसी एक सेम मंथ में जो मेजर किया गया, तो उसका नाम दे दिया गया क्या? Climate. ठीक है, जैसे इंडिया में देखा गया लंबे समय तक क्या हो रहा है, Rainfall हो रही है Monsoon पीरियड में, आफ्टर द Summer हो रही है, तो नाम हो गया ट्रॉपिकल Monsoon Climate, क्योंकि tropic of tropic of Cancer India को मिडवे क्रॉस करती है। हाँ, तो इंडिया का climate कैसा है अगर वन वर्ड में पूछना चाहूं तो आपका जवाब होना चाहिए ट्रॉपिकल Monsoon Climate. क्लियर? तो आइए आगे बढ़ते हैं, climate के बारे में जानते हैं कि climate किस पे डिपेंड करता है। तो इंडिया का climate, इंडिया का climate का सबसे इंपॉर्टेंट फिनोमिना है हिमालय। हिमालय हमारे रक्षक हैं, हिमालय हमारे लिए क्लाइमेटिक बैरियर है। कीवर्ड मैंने बोल दिया क्लाइमेटिक बैरियर। क्यों क्लाइमेटिक बैरियर क्यों है हिमालय? अगर हिमालय ना होता तो ठंडी हवाएं जो कि आ रही हैं नॉर्थ से, आइए मैं आपको ले चलता हूं ठंडी हवा का झोंका दिलाने नॉर्थ में। कहां सर? ये रहा, यहां, यहां इस मैप को देखो, है ना, और ये आपका इंडिया। बहुत सुंदरता के चक्कर में मत रहना, मैं बहुत सुंदर नहीं मिलेगा मेरे हाथ से, पर ये जो नॉर्थ से आने वाली कोल्ड winds है, जिसको साइबेरियन winds कहते हैं, इनको हिमालय इंडिया में एंटर नहीं करने देता है। हिमालय एक पहाड़ का नाम नहीं है, बल्कि रेंज ऑफ माउंटेन्स हैं। तो हिमालय क्या कर रहा है? हिमालय प्रिवेंट कर रहा है इन कोल्ड winds को इंडिया में एंटर करने से। अदरवाइज तो आप समझ सकते हो India would have been a cold desert. दूसरा काम क्या करता है, यहां, यहां पर है हाई प्रेशर समर के दौरान, एंड विंड जब लो प्रेशर की तरफ बढ़ रही होती हैं तो वो हिमालय से टकराकर, हिमालय से टकराकर Rainfall इंडिया में ही दे देती हैं। They do not cross the Himalayas. तो ये साउथ वेस्ट Monsoon winds अर्थात सिंपली Monsoon winds को क्या करता है, इंडिया से क्रॉस नहीं करने देता है। जाती हैं हिमालय से टकराती हैं और यहीं पर बारिश पड़ जाती है। यहीं पे क्या होता है, आपको Rainfall मिल जाती है क्योंकि हिमालय प्रिवेंट करता है। तो डबल चोट पहुंचाता है हमारे दुश्मनों को हिमालय। देखा ना, इंडिया का डबल लाभ, डबल फायदा, डबल एडवांटेज कराता है हिमालयास। कोल्ड winds को इंडिया में एंटर नहीं करने देता है और रेन बियरिंग winds को इंडिया के बाहर नहीं जाने देता है। Major portion of the rain bearing winds India में ही ट्रैप हो जाती हैं। मैंने कहा ना, हिमालय न होता तो आपका देश एक कोल्ड डेजर्ट होता। क्यों मानते हैं ना आप लोग? अब ये लिखा है हमने इसमें, मैंने बस भाव मेरे हैं, शब्द आप इसमें से ले सकते हो, ठीक है। आइए नेक्स्ट पढ़ते हैं सेकंड पॉइंट, Monsoon winds. तो Monsoon हमारे देश के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फिनोमिना है। मैं फिर से आपको Monsoon दिखाने से साथ Monsoon का फिनोमिना फिर से दिखा देता हूं। स्क्रीन पे देखिए आप ध्यान से, तो आप देखेंगे कि हिमालय के बारे में हमने जाना, अब हम Monsoon के बारे में जानेंगे। Monsoon है क्या? तो Monsoon एक अरेबिक वर्ड है, नाम है मौसिम। क्या नाम है? मौसिम, जिसका मतलब है सीजनल रिवर्सल ऑफ विंड। ठीक सुना आपने, सीजनल रिवर्सल ऑफ विंड। इसका मतलब विंड का पलट के दोबारा आना। तो रिवर्स कर जाती, एक बार विंड ऑन होती है और एक बार वापस ऑफ होती है। एक बार इंडिया की तरफ एंटर करती है, इंडियन सब कॉन्टिनेंट में एंटर कर जाती है, और एक बार क्या होती है, वापस लीव करती है। इसीलिए इसका नाम है मौसिम। मौसिम अरेबिक वर्ड है, याद रखिएगा, अरेबिक वर्ड से ये वर्ड डिराइव किया गया है। क्लियर है? तो आते हैं, आपको दिखाते हैं Monsoon का फिनोमेना। तो Monsoon Summer जब हमारे देश में पड़ रहा होता है, इंडिया में जब ट्रॉपिकल सीजन है तो समर बहुत हाई होता है, सन डायरेक्टली ओवरहेड होता है इंडिया में, तो low pressure, low pressure over the main Central part of the country develop हो जाता है। कहां पर? Central part of the country में, मेनलैंड में लो प्रेशर, क्योंकि टेम्परेचर बहुत हाई होता है। याद रखिएगा टेम्परेचर प्रेशर एक दूसरे के उल्टे होते हैं, क्या रिवर्स होते हैं। टेम्परेचर हाई होगा तो प्रेशर लो हो जाएगा। सर कैसे, लॉजिक दूं उसका? देखिए धूप बहुत पड़ रही है गर्मी के दिनों में, समर में बहुत धूप पड़ रही है, है ना, अभी कुछ दिन तक बहुत धूप पड़ रही थी, तो धूप पड़ने से लैंड गर्म हो जाती है, लैंड गर्म हो जाती है तो जो एयर होती है वो राइज हो जाती है। जब एयर राइज हो जाएगी तो एयर का प्रेशर कम हो जाएगा, एयर के दबाव को ही तो एयर प्रेशर कहते हैं ना। तो यहां पर हो गया लो प्रेशर समर में। अब क्लियर हो गया कि लो प्रेशर क्यों होता है समर में। और आप तो जानते ही हैं वाटर न जल्दी ठंडा होता है न जल्दी गर्म होता है, है ना। वाटर में हाई प्रेशर, सीज में हाई प्रेशर होता है, तो इंडियन ओशन में हाई प्रेशर है और इंडियन सब कॉन्टिनेंट में, सेंट्रल इंडिया में है लो प्रेशर। अब यहां से विंड्स ब्लो करेंगे, याद रखिएगा winds always blow from high pressure to low pressure. कभी भी, कभी भी ऐसा नहीं होगा कि विंड लो प्रेशर से हाई प्रेशर आएंगी, हमेशा हाई प्रेशर से विंड लो प्रेशर की तरफ जाएंगी, ठीक है। तो हाई प्रेशर कहां पर है? इंडियन ओशन में है, यहां से विंड ब्लो करना शुरू करेंगी। अब क्योंकि ये इंडिया के, देखिए यहां पे नॉर्थ है, यहां पे साउथ है और यहां पे वेस्ट है। वैसे वेस्ट ईस्ट की पहचान मैं आपको एक बार बता दे रहा हूं, आप मैप में वी लिख दो, वी मतलब हम सब, मतलब मैं और तुम दोनों, हम लोग वी है ना, तो बस वी लिख दो। बस जहां भी मैप में तुम वी लिखोगे, ये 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 एक प्रोनाउन है ना वी, तो जिधर डब्ल्यू पॉइंट करेगा उधर वेस्ट होगा मैप में, और जिधर ई पॉइंट करेगा वहां पर ईस्ट हो जाएगा। तो वेस्ट ईस्ट, समझ गए? तो ये आपका वेस्ट है इंडिया का और ये ईस्ट। तो आपको कहां पर है देखिए, अब ध्यान से देखिए कहां पर है ये साउथ वेस्ट, ये प्लेस कहां पर है? साउथ यहां है, वेस्ट यहां है, तो इसीलिए इस विंड का नाम रखा गया है south west monsoon. Winds are named from the direction from which they start blowing. जहां से वो ब्लो करना स्टार्ट करती है वहां से विंड का नाम पड़ जाता है, इसीलिए इस विंड का नाम क्या है? साउथ वेस्ट एस डब्ल्यू मैंने लिख दिया आपके लिए, Monsoon winds. अब आप नहीं भूलने वाले हो कभी भी, पूरी लाइफ टाइम नहीं बोलोगे इसका नाम साउथ वेस्ट Monsoon क्यों है। अब सबसे पहले यहां पे पड़ने वाला है केरला, तो यहां पर क्या मिलने वाली है? Very heavy rainfall in the coast of the Kerala. सबसे पहला Monsoon की पहली बारिश, जिसको हम कहते हैं ना break of monsoon, start of monsoon, वो केरला में ही होता है, जून के फर्स्ट वीक में हो जाता है। और यहां पे हैवी Rainfall मिलती है साउथ वेस्ट Monsoon से। ये साउथ वेस्ट Monsoon यहां पर है अरेबियन सी और यहां पर है बे ऑफ बंगाल। ये दो पार्ट में ब्रेक हो जाने वाला है। ये वाला जो साउथ वेस्ट Monsoon है, वापस व्हाइट कलर में दिखाता हूं, ये वाला जो Monsoon विंड है जो कि साउथ वेस्ट वाला Monsoon का अरेबियन सी वाला पार्ट है, ये इंडिया के मेनलैंड की तरफ डायरेक्टली चला जाता है, ठीक है। और ये दूसरा वाला साउथ वेस्ट Monsoon winds, ये क्या करता है, इंडिया को पहले क्रॉस करता है और पहुंचता है बे ऑफ बंगाल में। बे ऑफ बंगाल में पहुंचने के बाद ये हिमालयाज द्वारा डाइवर्ट हो जाता है इंडिया की तरफ, समझ गए ना। और नतीजा क्या होता है, ये Monsoon winds इंडियन सबकॉन्टिनेंट की तरफ अंदर चले जाती हैं। तो ये दोनों ही Monsoon winds हैं, ठीक है। South west monsoon Arabian sea branch, south west monsoon Bay of Bengal branch. Clear है, समझ में आ रहा है तो लाइक जोरदार तरीके से दे देना ताकि मैं ये समझूं कि मेरे सारे Superstars इस समय जागे हुए हैं और पूरी तरह से कंसेप्ट को समझ रहे हैं। समझ में आ रहा है ना? क्या बात है। आपका प्यार, आपके लाइक्स और आपके कमेंट्स मुझे ये यकीन दिला देते हैं कि मैं और आप एकदम सेम पेज पर हैं, अर्थात दोनों सेम अंडरस्टैंडिंग में हैं। तो Monsoon winds याद रखिएगा, फिर से आता हूं, तो Monsoon winds क्या करती हैं, हमारे देश को सबसे मेजर Rainfall देने वाली winds हैं, ठीक है ना। और Summer में क्या हो रहा होता है, ये south west monsoon winds Arabian sea से मॉइस्चर पिकअप करती है, बे ऑफ बंगाल से मॉइस्चर पिक करती है और हमें खूब सारी रेन देती हैं, समझ गए। और Winter में ठीक रिवर्सल होने वाला है, ठीक रिवर्सल होने वाला है। लैंड से विंड क्या होने वाली है, वापस सी की तरफ बढ़ने वाली है, क्योंकि लैंड से विंड आ रही है तो उसमें Rainfall नहीं होगी, क्योंकि वो ऑफशोर winds कहलाती हैं। क्या? ऑफशोर winds. और यही होता है, यही होता है नॉर्थ ईस्ट Monsoon में, जब प्रेशर का रिवर्सल होता है। इस समय winds सिर्फ, सिर्फ साउथ के स्टेट को लौटते समय, हाँ लौटते समय बे ऑफ बंगाल से तमिलनाडु को रेन दे पाती है। चलिए अगला फिनोमिना क्या है जो climate को असर डालता है, वो है लैटिट्यूड। एक बेसिक रूल है लैटिट्यूड के बारे में कि लैटिट्यूड जीरो डिग्री हम जानते हैं इक्वेटर का नाम है। तो जैसे ही आप इक्वेटर की बात करते हो, जीरो डिग्री की बात करते हो, तो वहां सन डायरेक्टली ओवरहेड रहता है। Throughout the year sun equator पे रहता है पूरे साल भर। तो जैसे ही इक्वेटर का की तरफ ऊपर जब सन जाता है, हम लोग कहते हैं टुवर्ड्स दी ट्रॉपिक्स जाता है। याद रखना, sun is never beyond the tropics, अर्थात सन ट्रॉपिक के ऊपर कभी नहीं जाएगा, आर्टिक सर्कल या नॉर्थ पोल तक कभी नहीं जाता है, डायरेक्टली ओवरहेड कभी नहीं होता है। तो जब सन पहुंचेगा ट्रॉपिक ऑफ कैंसर की तरफ, जहां हम हैं, जहां इंडिया है, तो आपका Summer आ जाएगा। पर आप जानते हैं जिस समय Summer होता है हमारे इंडिया में, उसी समय Winter चल रहा होता है। यस, आपके Summer मंथ्स में इंडिया में सेम टाइम पर आपका Summer मंथ चल रहा है, अप्रैल, मई, जून Summer मंथ चल रहा होता है ना। आपको मालूम है इस समय मई जून में Winter चल रहा होता है ऑस्ट्रेलिया में, इसीलिए छुट्टियां मनाना हो तो ऑस्ट्रेलिया चलाया गया, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया सदर्न हेमिस्फीयर में है, ठीक है, क्योंकि सन उस समय away from the southern hemisphere है।
तो वही बताना चाहते हैं। इंडिया में है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। हमारे भारत को एक लैटिट्यूड जिसका नाम है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, वो दो पार्ट में डिवाइड करता है। इसका जो ऊपर वाला हिस्सा है, फिर से यहां देखते हैं, ये जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है जो कि एक इमेजिनरी लाइन होती है, ये इंडिया को दो पार्ट में डिवाइड करती है। ये जो सदर्न पार्ट है, साउथ पार्ट है, है ना, और ये नॉर्दर्न पार्ट है, दो पार्ट है, ध्यान दीजिएगा। ट्रॉपिक ऑफ कैंसर इंडिया को दो पार्ट में, जो नॉर्दर्न पार्ट है उसका नाम हो जाता है टेम्परेट जोन। ये जो नॉर्दर्न पार्ट है इसका नाम हो जाता है temperate zone, T E M P, short form लिख दिया। जबकि सदर्न पार्ट जो है, जो ट्रॉपिक के सदर्न पार्ट है, है ना, जो ट्रॉपिक के नीचे वाला पार्ट है, वहां पे है ट्रॉपिकल जोन। क्या जोन है? ट्रॉपिकल जोन। तो दो जोन में डेट को डिवाइड कर, देश को डिवाइड कर देता है ये tropic of cancer. Tropic of cancer जो लैटिट्यूड है, इंडिया को दो हाफ में डिवाइड कर रहा है। नॉर्थ में टेम्परेट जोन में डिवाइड कर रहा है और साउथ में ट्रॉपिकल जोन में। और याद रखिएगा, ट्रॉपिकल जोन जब की बात करते हो तो इसका मतलब है वहां एक्सट्रीम्स ऑफ टेम्परेचर होता है एंड वेट होता है, मॉइस्ट एंड वेट एरिया होती है ट्रॉपिक। ठीक है, चलिए आगे बढ़ जाते हैं और अब आगे ले चलते हैं वेरीड रिलीफ। रिलीफ मतलब होता है लैंड फॉर्म। क्या सही सुना, लैंड फॉर्म। किस तरह की एरिया लैंड फॉर्म है, कहीं वहां माउंटेनियस तो नहीं है, कहीं वहां डेजर्ट तो नहीं है। क्यों? आपके लैंड फॉर्म पर डिपेंड करता है, रिलीफ पे डिपेंड करता है आपका climate कैसा होगा। अगर आप मुझसे बात करते हो वेस्टर्न घाट की, तो वेस्टर्न घाट वेस्ट साइड में होते हैं और वहां पे हैवी Rainfall मिलती है। कौन ले आता है? वेस्टर्न घाट के वेस्टर्न साइड में हैवी Rainfall लाती है साउथ वेस्ट Monsoon विंड। देखना चाहते हो ये सीन, देखना चाहते हो? आओ इस सीन को भी मैं दिखा देता हूं आपको। ले चलता हूं वेस्टर्न घाट, ये रहा वेस्टर्न घाट। आओ कहां पर है सर वेस्टर्न घाट? आइए आपको पहले वेस्टर्न घाट दिखा दूं, उसके बाद दिखाता हूं। ये रहा आपका वेस्टर्न घाट। कहां मिला आपको? वेस्टर्न कोस्टल प्लेन के साइड में मिला। वैसे घाट क्या होते हैं? गंगा के किनारे भी घाट होते हैं क्या? उसकी बात कर रहे हैं क्या? क्या कहते हो? घाट क्या है? जो गंगा के किनारे जो सीढ़ियां हैं। आप गए हो कभी गंगा? मैं बनारस में हूं, वाराणसी में हूं, यहाँ पे गंगा नदी है बनारस में, तो यहाँ जो गंगा नदी में नीचे उतरने के लिए जाना पड़ता है ना, उसको कहते हैं घाट, सीढ़ियों को कहते हैं घाट। वैसे ये घाट वो सीढ़ियां नहीं है। घाट आर लो लाइंग हिल्स। क्या? Low lying hills are called as ghat. ये घाट क्या होते हैं? छोटी या कम ऊंचाई वाली पहाड़ियों को कहते हैं। क्योंकि ये वेस्ट में है इसलिए इसका नाम है वेस्टर्न घाट। देख लीजिए मैप के वेस्ट में है। तो जब क्या होता है, जब Monsoon विंड यहां आके टकराती है इसके वेस्ट साइड में, तो खूब सारी बारिश देती है। देखिए बारिश आएंगी, टकराएंगी इस पहाड़ों से, क्या होगा? Rainfall मिलेगी। वैसे जब कोई माउंटेन से विंड टकरा के Rainfall देती है, ऐसी रेन को क्या बोलते हैं? What is the type of rainfall called when it strikes a mountain? क्या कहते हैं उस Rainfall को? क्या कहते हो आप लोग, जानते हो उसको?
उस Rainfall को क्या कहते हैं? चलो उस Rainfall को रिलीफ Rainfall कहते हैं। ध्यान रखेंगे आप लोग, रिलीफ फीचर। और यही था हमारा टॉपिक, रिलीफ। ठीक है, तो यहां पे रिलीफ Rainfall होती है, पर याद रखिएगा सिर्फ वेस्टर्न साइड में। पर आपके इसके पीछे क्या होगा, यहां पर होगा रेन शेडो एरिया, अर्थात ईस्टर्न साइड में जहां पे Rainfall खत्म हो चुकी होगी, वहां जब मॉइस्चर नहीं पहुंच पाएगा तो आप इसको देंगे, इस एरिया का नाम देंगे rain shadow area. Leeward side में पीछे क्या मिलेगा, रेन शेडो एरिया मिलेगी, और सारी Rainfall यहीं पे आ जाएगी, सारी बारिश का पानी यहीं आपको क्या मिलेगा, वेस्टर्न घाट के वेस्टर्न साइड में। तो ये एक फिनोमिना है रिलीफ का, ये लैंड की वजह से है, ये इस घाट की वजह से है, समझ गए ना। तो इसीलिए मैंने कहा लैंड भी बहुत इंपॉर्टेंट इफेक्ट डालती है आपके Rainfall पर, आपके climate पे। क्लियर है? डेक्कन रीजन जो है, जो कि अंदर है, आपने देखा होगा इसके अंदर, वहां पे क्या मिलेगा आपको, रेन शेडो एरिया मिलेगा, क्योंकि Rainfall अंदर क्या होगी, जब तक पहुंचेगी तब तक सारा मॉइस्चर सेट कर चुकी होगी, सारा मॉइस्चर शेड कर चुकी है, दिक्कत दे चुकी है, इसीलिए ड्राई रहता है। एक क्वेश्चन आता है, वाई अरावली या सॉरी वाई राजस्थान, अरावली नहीं, why Rajasthan is a dry desert, क्यों राजस्थान में डेजर्ट है? तो अरावलीज नाम के जो पहाड़ हैं, अरावलीज नाम के जो पहाड़ हैं वो parallel to the direction of south west monsoon winds हैं। मतलब अरावलीज के जो पहाड़ हैं वो कुछ इस तरीके से बने हुए हैं कि जब Monsoon winds आती हैं वो उसको टकराए बिना निकल जाती हैं। क्योंकि अगर पहाड़ ऐसे होते अरावलीज के, देखिए अरावलीज के पहाड़ ऐसे होते और ये रही साउथ वेस्ट Monsoon winds ऐसे जा रही होती, तो टकराती इससे और यहां मॉइस्चर दे देती, सारा पानी यहीं दे देती, पर ऐसा हो नहीं रहा है। क्यों ऐसा नहीं हो रहा है? मैंने बताया क्योंकि ये, ये अरावलीज इस तरह से है। अरावलीज के पहाड़ क्या है, विंड की डायरेक्शन अगर साउथ वेस्ट है तो उनका भी डायरेक्शन क्या है, साउथ वेस्ट है। तो विंड टकराए बिना क्या कर रही हैं, उनके बगल से, उनके बगल से गुजर जा रही हैं, इसीलिए राजस्थान एक ड्राई डेजर्ट है। समझ गया ना? लिखा है it is unable to stop the moisture laden winds, moisture laden winds को ये स्टॉप नहीं कर पा रहा है। क्लियर है? मॉइस्चर लेडन winds वहां रुकी नहीं रही है। समझ गए? अब याद रखना ये वन वर्ड क्वेश्चन या शॉर्ट क्वेश्चन बनेगा। आइए अब अगला फीचर क्या है जो climate पे असर डालने वाला है। अगला फीचर है आपका एल्टीट्यूड। एल्टीट्यूड मतलब होता है हाइट। एक बेसिक रूल है हाइट के साथ, higher we go cooler it gets. आप जानते ही हैं गर्मी में लोग कहां जाना पसंद करते हैं। गर्मी में कहीं गए थे क्या इस बार? हाँ, अगर गर्मी में आप नैनीताल गए थे, कुल्लू मनाली गए थे, शिमला गए थे, तो क्यों गए थे? इसीलिए गए थे क्योंकि वो प्लेसेस कहां पर है, हाइट पर है, ऊंचाई पे है, पहाड़ पे बसे हुए शहर है, तो ठंडक है वहां पर। यहां पर हम लोग गर्मी में मर रहे थे और आप लोग एंजॉय कर रहे थे, तो ये है रीजन। तो एल्टीट्यूड में बेसिक रूल क्या है, higher we go cooler it gets. और एक रूल है, नाम है लैप्स रेट ऑफ टेम्परेचर। ठीक सुना, लैप्स रेट ऑफ टेम्परेचर। क्या बताते हैं lapse of rate of temperature में? Lapse, L A P S E, lapse rate of temperature. क्या बताया गया है इसमें? लैप्स रेट ऑफ टेम्परेचर में बताया गया है कि टेम्परेचर एक एक डिग्री करके कम होता जाएगा जैसे आप 166 मीटर चढ़ेंगे। आप जैसे 166 मीटर ऊपर चढ़ जाएँगे पहाड़ में, है ना, आप पहाड़ की तरफ ऊपर चढ़ेंगे, जैसे जैसे आप ऊपर चढ़ेंगे पहाड़ की तरफ, है ना, आप यहां खड़े हो, टेम्परेचर है 40 डिग्री, ठीक है, टेम्परेचर है 40 डिग्री, यहां 166 मीटर ऊपर चढ़े, कितना, सिर्फ 166 मीटर ऊपर चढ़ गए, टेम्परेचर हो जाएगा 39 डिग्री, और 166 मीटर पर चढ़ गए, टेम्परेचर हो जाएगा 38 डिग्री। तो टेम्परेचर घट रहा है, जैसे जैसे आप ऊपर चढ़ते जाएँगे टेम्परेचर घटता जाएगा। सिंपल है रूल, इसीलिए इसीलिए क्वेश्चन पूछा जाए वाई माउंटेन्स आर कूलर, तो आपके पास लॉजिक आ गया। लॉजिक है lapse rate of temperature. Got it? आइए अगला फैक्टर जो हमारे climate को असर डालता है वो है सीज। आप तो जानते ही हैं, जहाँ पर होगा पानी वहाँ याद आएगी नानी। नहीं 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 नहीं, जस्ट अ जोक। तो सी बहुत असर डालता है। अगर आप नियर टू द सी हैं तो आपके पास climate होगा कोस्टल, आप इसको मैरीटाइम भी बोल सकते हो, ठीक सुना, मैरीटाइम बोल सकते हो, इसको मॉडरेट बोल सकते हो। तो समुद्र के किनारे वाले शहर वाले मेरे प्यारे सुपरस्टार जो इस समय लाइव बैठे हैं, क्या आप कोलकाता में हैं, क्या आप मुंबई में हैं, क्या आप चेन्नई में हैं? आप में से अगर जो भी मेरे साथ लाइव हैं इस समय या बाद में रिकॉर्डेड सेशन में देख रहे हैं, मुझे लिख करके अपने शहर का नाम जरूर बताइएगा। मुझे बहुत खुशी होगी ये जान करके कि आप कॉन्टिनेंटल में हैं या मैरीटाइम climate में हैं, अर्थात मॉडरेट climate में हैं। कई नाम हो सकते हैं इसके। तो जो भी प्लेस समुद्र के किनारे होती है, जो भी शहर समुद्र के किनारे होता है, वहाँ पे मॉडरेट टेम्परेचर होता है, वहाँ पे कोस्टल climate होता है, वहाँ पे मैरीटाइम climate होता है, वहाँ पे इवन climate होता है, इक्विटेबल climate होता है। अरे बाप रे सर, इतने सारे नाम। हाँ, ये सब नाम का मतलब एक ही है कि वहाँ पर क्या होगा, न ठंडी में बहुत ठंडक लगेगी, न गर्मी में बहुत गर्मी होगी। कैसे प्लेसेस में? ऐसी प्लेस जो समुद्र के किनारे होती है। इसीलिए तो मैंने कहा बॉम्बे वाले बड़े मस्ती में रहते हैं, है ना, बॉम्बे वाले या मद्रास वाले। और हम लोग जो, मैं जो अपने शहर की बात करूँ, मैं वाराणसी में हूँ, बनारस में हूँ, हाँ मोदी जी की नगरी है, यहाँ पर बहुत गर्मी होती है, गर्मी में पसीने छूट जाते हैं, हालत खराब हो जाती है, और ठंडी में तो एकदम ठंडी में कड़कड़ा करके हम लोग परेशान हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि हम लोग far away from the sea हैं। हाँ, मैं हूँ वाराणसी में, एंड वाराणसी का कैसा क्लाइमेटिक कंडीशन है? कॉन्टिनेंटल, क्योंकि अवे फ्रॉम द सी है। सी बहुत अच्छा इंफ्लुएंस डालता है। आइए नेक्स्ट, आपको सबको लिखना है, आप जो सारे लाइव बैठे हैं वो अभी लिखेंगे, और जो इस रिकॉर्डेड वीडियो देख रहे हैं, जो बाद में देख रहे हैं, जिनको आपने शेयर किया होगा, वो भी मुझे बताएँगे। अपने शहर का नाम लिखेंगे, क्या करेंगे आप लोग लिखेंगे अपने शहर का नाम जहाँ से भी आप बिलोंग करते हैं, और उसके आगे लिख देंगे कि आप कॉन्टिनेंटल climate में हो, मतलब समुद्र से अवे हो, या आप मॉडरेट climate में हो जो समुद्र के पास का climate है। ठीक है, लिखना है आपको। अगर आपका climate गलत होगा तो मैं करेक्ट जरूर करूंगा, ये मेरा वादा है। करोगे ना इतना तो मेरे Superstars, भाई देखो बॉन्डिंग तो तभी बनती है डियर, है ना। प्यार एक तरफा नहीं हो सकता। क्यों? तब एक तरफ प्यार, एक तरफा प्यार नहीं, दो तरफा ही होना चाहिए। तो अगर आग मेरे पास भी लगी है आप लोगों के नंबर अच्छे लाने के लिए, और वो जुनून है मेरे पास, तो वो आग तुम्हारे अंदर भी होनी चाहिए। क्या कहते हो? इस बात को तो मानते हो ना? अकेले मैं अगर आग जलाऊंगा तो शायद वो मजा नहीं आएगा। ठीक है, so I want your replies, I want your comment in all my answers, तभी मुझे बहुत खुशी मिलेगी। ठीक है, चलो अगला पॉइंट, क्या इफेक्ट डालता है हमारे climate पे वेस्टर्न डिस्टर्बेंस। ये नई चीज, ये वेस्टर्न डिस्टर्बेंस है क्या? वेस्टर्न डिस्टर्बेंस एक तरह का लो प्रेशर बेल्ट है। क्या सर, क्या है ये? एक लो प्रेशर बेल्ट है जो मेडिटेरियन सी पे ओरिजिनेट करता है। जी हां, मेडिटेरेनियन सी यूरोप में है, इंडिया में नहीं है, यूरोप में है। वहां पर क्या होता है, seasonal shift of pressure belt की वजह से, प्रेशर बेल्ट के शिफ्ट होने की वजह से वहां पे लो प्रेशर ओरिजिनेट करता है। वो लो प्रेशर कहां से? मेडिटेरेनियन सी से, मतलब यूरोप से ट्रेवल करता हुआ पहुंचता है ईरान इराक, ईरान इराक से पहुंचता है अफगानिस्तान, पाकिस्तान और हमारे पास इंडिया। करता क्या है सर ये वेस्टर्न डिस्टर्बेंस? कभी-कभी ऐसा होता है Winter में, हाँ ठंडियों के दिनों में आप कभी महसूस करिएगा, ठंडी के दिनों में कभी दो तीन दिन अचानक बारिश पड़ जाती है, अचानक बारिश धड़ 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 धड़, दो तीन दिन बारिश, फिर बारिश बंद। कभी ऐसा हुआ है कि नहीं है? विंटर्स के दिनों की बात कर रहा हूं मैं, सडनली। तो ये Rainfall कौन करा रहा है? ये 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 वेस्टर्न डिस्टर्बेंस करा रहा है। सडन लो प्रेशर होता है, ये आपके कंट्री तक ट्रेवल करके आ जाता है। तो ये कब होता है? मैंने बताया Winter में होता है ये फिनोमेना। क्या हो रहा है? शिफ्टिंग ऑफ प्रेशर बेल्ट की वजह से जो हमारे प्रेशर बेल्ट्स हैं वो शिफ्ट हो रहे हैं। Equatorial pressure belts, tropical pressure belts आपस में क्या हो रहे हैं, पांच पांच डिग्री का शिफ्ट करने लगते हैं सीजन चेंज होने पर, और उनकी वजह से क्या होता है, लो प्रेशर बेल्ट क्रिएट होता है। वो लो प्रेशर बेल्ट जो मेडिटेरेनियन सी में क्रिएट हो रहा है वहां से ट्रेवल करता हुआ इंडिया आता है और रास्ते में लाता है साइक्लोन और लाता है जबरदस्त बारिश यहां तक, यस इंडिया तक। और ये बारिश और स्नो कब पड़ती है? मैंने कहा Winter में। और Winter में आप जानते ही हैं जम्मू कश्मीर में जब बारिश पड़ेगी तो वो स्नो बन जाएगी, और हमारे पास प्लेन्स वाले इलाकों में जहां पहाड़ नहीं है वहां पे Rainfall हैवी पड़ती है। पर मैंने कहा बहुत लंबी Rainfall नहीं होती है, दो तीन चार दिन बस, very short spell of rainfall होती है। समझ गए ना? नाम है वेस्टर्न डिस्टर्बेंस। अगला, अगला नाम आने वाला है जेट स्ट्रीम। जेट प्लेन जैसे होते हैं ना, तेज चलने वाले हवाई जहाज जो कि स्ट्रेटोस्फीयर में उड़ते हैं, उनको कहते हैं जेट प्लेन्स। आपने देखा होगा, जेट प्लेन नहीं देखा है? मैं आपको बता देता हूं, आपने देखा है जेट प्लेन। हाँ, कभी कैसे कुछ आसमान में देखा होगा कि व्हाइट रंग के कुछ स्ट्रीक्स जा रहे हैं, सफेद रंग की कुछ लकीरें दिखाई दे रही हैं आसमान में, खूब ऊंची ऊंची, है ना। और आपको दिखाई देता है कि एक छोटा सा कोई क्राफ्ट है दिखाई दे रहा है, वो है जेट प्लेन्स, बहुत ऊंचे जाता है, वो स्ट्रेटोस्फीयर में आता है। तो वही तरह से जेट स्ट्रीम भी है, उन्हीं, उन्हीं जेट प्लेन्स के नाम से इसका नाम रखा गया है जेट स्ट्रीम्स। जेट स्ट्रीम अर्थात very fast blowing cold winds, ठंडी ठंडी हवा जो बहुत तेज ब्लो करती है। कहां ब्लो करती है? कहां ब्लो करती है? एटमॉस्फेयर के अपर लेयर में। समझ गए ना? नीचे नहीं, जहां आप और मैं रह रहे हैं, इस, इस लोअर लेयर में नहीं, हाई एल्टीट्यूड्स में, ऊंचाई में एटमॉस्फेयर में ब्लो करती है, इसीलिए इसका नाम है जेट स्ट्रीम। इसीलिए मैंने कहा ना जेट प्लेन, जेट प्लेन से मैंने आपको याद दिला दिया। क्या करती है ये? भी इंडिया के climate को इन्फ्लुएंस करती है। इनकी वजह से सडन डिप्रेशन, डिप्रेशन मतलब होता है लो प्रेशर क्रिएट होता है। याद रखिएगा, इसके आने की वजह से Monsoon का आना पता चलता है। जेट स्ट्रीम्स का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है Monsoon में, याद रखिएगा। The highest rainfall occurs along the track of these depressions, जहां पर लो प्रेशर रीजन डेवलप होगा, क्या होगा? जहां पर लो प्रेशर रीजन डेवलप होगा उन प्लेसेस में बहुत हैवी Rainfall पड़ेगी। और ऐसा ही होता है गारो खासी जैंतिया हिल में। हाँ, गारो खासी जैंतिया हिल वाले रीजन में, जहां पे मेघालय है, हाँ, जहां पे मौसिनराम है, चेरापूंजी है, वहां यही हो रहा होता है। इसीलिए वहां very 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 heavy rainfall होती है। चलो आगे बढ़ जाते हैं और आपको नेक्स्ट पॉइंट पॉइंट करने जा रहे हैं, डिस्टेंस फ्रॉम द समुद्र, डिस्टेंस फ्रॉम द सी। अरे ये पॉइंट तो सर आता है, इस पॉइंट को तो मुझे लगता है डिस्कस कर चुके हैं और इसका तो मैंने क्वेश्चन भी आप लोगों के लिए सामने रख दिया है। तो आप जानते ही हैं लैंड एंड सी ब्रीज पैदा होती है जब आप समुद्र के पास होते हैं, है ना। लैंड ब्रीज जब लैंड से विंड सी की तरफ जाती है उसको कहते हैं, और सी ब्रीज जब सी से लैंड की तरफ आती है। ऑब्वियस बात है, मैंने कहा ऐसा क्यों होता है, लैंड और सी ब्रीज क्यों होती है? क्योंकि डिफरेंशियल ऑफ हीटिंग होती है। दिन में लैंड जल्दी गर्म हो जाती है तो सी से विंड दिन में चली आती है, कोल्ड विंड चली आती है, और रात को ठीक उल्टा होता है, लैंड जल्दी ठंडी भी हो जाती है, तो लैंड से ठंडी हवा सी की तरफ चले जाती है, इसीलिए लैंड एंड सी ब्रीज है। चलो एक वेरी इंपॉर्टेंट इफेक्ट आने वाला है, आजकल इसका बड़ा इफेक्ट पड़ रहा है, एल नीनो। वैसे आपको मालूम है एल नीनो स्पेनिश शब्द है। हाँ, एल नीनो मतलब होता है बर्थ ऑफ अ क्राइस्ट, अर्थात जीसस क्राइस्ट जी। क्या कहते हैं एल नीनो क्या है? तो ठंडी के दिनों में, यस, एक्सट्रीम कोल्ड के समय में ये फिनोमेना देखा जाता है। Winter के फिनोमेना में क्या होता है एल नीनो? एल नीनो एक तरह की वार्म ओशन करंट है और ये क्या करती है, पीरू नाम की कंट्री है, एक साउथ अमेरिकन कंट्री है पीरू, उसके कोस्ट में, साउथ अमेरिकन कंट्री पीरू के कोस्ट में डेवलप होता है ये वार्म करंट। अब ये वार्म करंट वहां होता है, हम पे क्या असर डालता है, जरा ध्यान से देखना। तो ये जब इंडिया की तरफ बढ़ती है तो सरफेस टेम्परेचर ऑफ सीज को चेंज कर देती है। समुद्र का टेम्परेचर, क्योंकि ये वार्म ओशन करंट है, गर्म पानी की करंट, समुद्र के अंदर एक नदी, उसको कहते हैं current. A river in the ocean is called as a current. एक separate channel of water within the ocean is called as a current. तो ये एक वार्म करंट है एल नीनो, समझ लीजिएगा। और ये क्या करती है, समुद्र के सरफेस को गर्म कर देती है और नतीजा Monsoon विंड का रास्ता बदल देती है। इंडिया को बहुत असर पड़ता है। हमारे इंडियन ओशन से जो Monsoon winds ओरिजिनेट हो रही थी, याद है ना, हाई प्रेशर से ओरिजिनेट हो रही थी इंडियन ओशन से, उसको क्या करती है, ये बहुत इफेक्ट डालती है। इसीलिए इसको कहते हैं एल नीनो। अच्छा, एल नीनो की वजह से देश में सूखा पड़ सकता है, याद रखिएगा। अगर एल नीनो इफेक्ट का इफेक्ट ज्यादा गया तो जिस साल देश में एल नीनो इफेक्ट आएगा उस साल क्या होगा, भारत में Rainfall नहीं होगी। आप याद रखिएगा, we are monsoon dependent country, याद रखिएगा, India is monsoon dependent. और अगर एल नीनो इफेक्ट आया तो समझ लीजिए सूखा पड़ जाएगा, बर्बाद हो जाएंगे हम लोग, हमारी खेती बाड़ी, समझ गए ना। अब आते हैं Monsoon के बारे में, फिर से समझते हैं Monsoon क्या है। मैंने कुछ शॉर्ट में बताया था। तो Monsoon एक तरह की पीरियोडिक winds हैं, सीजनल winds हैं। और मैंने बताया Monsoon मौसम अरेबिक वर्ड से बनाया गया वर्ड है, जिसका मतलब है सीजनल रिवर्सल ऑफ विंड। एक बार विंड का एंटर करना और दोबारा क्या करना, वापस लौट के जाना, इसीलिए इसका नाम है सीजनल रिवर्सल ऑफ विंड। तो कैसे डेवलप होती है ये भी winds? ये भी लैंड एंड सी ब्रीज की तरह होती हैं। They develop because of the differential heating. किसका? कॉन्टिनेंटल मासेस का, ओशन बॉडीज का, डिफरेंशियल हीटिंग्स का, ठीक है। तो heating and cooling of the land and sea की वजह से ये winds पैदा होती हैं। Monsoon भी दो टाइप के हैं, Summer में बहने वाले और Winter में। हम लोग ने डिस्कस किया Summer Monsoon. Summer Monsoon मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको मैप में शो किया था। Summer Monsoon को मैं यहां से ना करके आपको वापस मैप में ले चलता हूं और बता देता हूं। तो Summer Monsoon कैसे डेवलप हो रही है और Winter कैसे हो रही है, आइए एक मैप के थ्रू फिर से देखते हैं। अगला मैप मैं ले लेता हूं, थोड़ा सा क्लीन हो जाएगा आपके लिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। इंडिया का आपको एक मैप दिखाते हैं। इंडिया आप देख लीजिए, ठीक है, ठीक है, बन गया इंडिया। कुछ हद तक यहां आ जाते हैं। Please do not look at the beauty of the map, ठीक है, हंसने की कोई जरूरत नहीं है, इग्नोर। <laughs> चलो अब बात करते हैं। तो आपने देखा, मैंने आपके लिए दिखाना चाहा कि Summer में क्या होता है, क्योंकि Summer में बहुत धूप पड़ रही होती है, सनलाइट हमारे इंडियन सेंट्रल रीजन को, ओ ओ, हमारे सेंट्रल रीजन को बहुत गर्म कर देती है। और आप जानते हैं यहाँ सेंट्रल इंडिया में हो जाता है लो प्रेशर, है ना, नियर पंजाब, हरियाणा, इस रीजन में बहुत धूप पड़ती है समर में, और धूप पड़ने की वजह से यहाँ पे हो जाता है लो प्रेशर। धूप पड़ती है तो वार्म विंड्स राइज कर जाती हैं, वार्म विंड राइज कर जाती हैं तो प्रेशर कम पड़ता है एयर का, हम इसको कहते हैं लो प्रेशर हो गया है। जबकि ओशन में, इंडियन ओशन में उस समय क्या होता है, हाई प्रेशर रहता है, क्योंकि ओशन है जल्दी गर्म होता नहीं है, तो विंड का यस प्रेशर हाई होता है, ठीक, एटमॉस्फेयर का प्रेशर हाई होता है। एंड winds कहां से कहां ब्लो करती हैं? Winds always blow from high pressure to low pressure, कभी भी इसका रिवर्स नहीं हो सकता, नेवर नेवर। तो winds जब यहां से साउथ वेस्ट से शुरू करती हैं तो सबसे पहले मैंने बताया ये winds पहुंचती हैं कहां पर, इस कोस्टल रीजन में, ठीक है, हम इसको कहते हैं वेस्टर्न कोस्टल रीजन में पहुंचती हैं, और उनमें भी सबसे पहले पहुंचती हैं केरला में, समझ गए, सबसे पहले winds पहुंचती हैं केरला में, और यहां पर मिलता है पहला Monsoon का बारिश, हम लोग ब्रेक ऑफ Monsoon इसे कहते हैं। अब यहां पर है आपके पास अरेबियन सी, यहां पर है बे ऑफ बंगाल। अब winds जो साउथ वेस्ट Monsoon हैं वो मॉइस्चर पिकअप कर चुकी हैं और पहुंचती हैं इंडियन सब कॉन्टिनेंट की तरफ, लो प्रेशर की तरफ। यहां पे रास्ते में मिलता है इनको अरावलीज, ये है अरावलीज। अब अरावलीज जो है इस साउथ वेस्ट Monsoon, इस साउथ वेस्ट Monsoon विंड के पैरेलल है। नतीजा क्या होता है, ये रेन बेयरिंग winds को स्टॉप नहीं कर पाता है, इसीलिए राजस्थान जो आपका रीजन है, यहाँ राजस्थान जो रीजन है ड्राई रह जाता है, इसको स्टॉप नहीं कर पाता है। दूसरी ब्रांच, ये तो हो गई अरेबियन सी ब्रांच, दूसरी ब्रांच क्या करती है, दूसरी ब्रांच बे ऑफ बंगाल में एंटर कर जाती है, और बे ऑफ बंगाल से एंटर करने के बाद कुछ विंड्स तो चले जाती है म्यांमार में, यहाँ चले जाती है, ये अलग कंट्री है म्यांमार, जिसको हम लोग बर्मा के नाम से भी जानते हैं, ठीक है ना। कुछ म्यांमार चले जाती है, चाइना साइड चले जाती हैं, बट यहाँ पर आपको मालूम होगा यहाँ पे पूर्वांचल नाम के पहाड़ हैं, यहाँ पर हिमालयाज का एक पार्ट है पूर्वांचल, ये कैसे राउंडिंग पहाड़ है, देख रहे हैं ना, ये winds को अंदर की तरफ, इंडिया की तरफ भेज देती हैं, नतीजा ये winds इंडियन सब कॉन्टिनेंट की तरफ वापस बढ़ जाती हैं। यहाँ पे होता है मैक्सिमम Rainfall, यहाँ पे होता है मैक्सिमम Rainfall, क्योंकि यहाँ पर क्या है, एक्सट्रीम्स ऑफ टेम्परेचर है, ठीक है, यहाँ यहाँ खूब बारिश मिलने वाली है, और जैसे जैसे क्या होगा, यहाँ पहुंचेगा बारिश कम होने लगेगी, बारिश कम होने लगेगी, बारिश कम होने लगेगी, और एकदम कम हो जाएगी, क्योंकि रेन ड्रॉप होती जाएगी, ड्रॉप होती जाएगी। इसीलिए असम में फ्लडेड रहता है, वेस्ट बंगाल में आओगे थोड़ा कम पानी है, बिहार आओगे और उससे कम पानी है, यूपी आओगे और कम पानी है, और उत्तराखंड चले जाओगे तो और कम Rainfall है, क्योंकि Rainfall क्या हो रही है, डिक्लाइन करती रहती है As we reach from east to west, क्योंकि रेन क्या हो रही है, कंटिन्यूअसली डिक्लाइन होती जाएगी, रेन ड्रॉप कम होते जाएंगे। कौन सी ब्रांच है? नाम है बे ऑफ बंगाल ब्रांच है। ये हो गया आपका समर Monsoon. इस मैप में मैंने आपको दिखाया समर Monsoon. आइए आपको अब दिखाते हैं Winter Monsoon. Winter Monsoon के लिए भारत का एक नक्शा, ये रहा भारत का एक नक्शा। हाँ चलिए, आपने मुझे इग्नोर कर दिया, बहुत अच्छा लगा। चलिए हम्म, अब आप ध्यान से देखेंगे, इसमें आपको दिखेगा कि Winter Monsoon में क्या हो जाएगा, हाई प्रेशर। याद रखिएगा ये Winter Monsoon है, कौन सा? Winter का Monsoon है। Winter में क्या होने वाला है? Winter में आपका हाई प्रेशर ओवर लैंड हो जाएगा and low pressure over Indian Ocean हो जाएगा। रिवर्स हो गया प्रेशर। तो अब, अब winds हमेशा कहां से कहां ब्लो करती हैं? winds हमेशा हाई प्रेशर से ब्लो करती हैं। इस बार ये winds क्योंकि लैंड से ब्लो कर रही हैं, हम इनको winds को कहते हैं ऑफशोर winds, इनके पास मॉइस्चर नहीं होता है, तो इसीलिए इस समय Winter में Rainfall नहीं होती है। ना यूपी में Rainfall होती है, ना बिहार में होती है, ना आसाम में होती है, ना, ना, ना छत्तीसगढ़ में होती है। इन सारे राज्यों में Rainfall नहीं हो रही है। बट जैसे ही ये बे ऑफ बंगाल में पहुंचती हैं ये winds, जैसे ही ये winds बे ऑफ बंगाल में पहुंचती हैं, ये रेन बियरिंग winds बन जाती हैं, है ना, ये रेन बियरिंग winds बन जाती हैं। यहां से ये मॉइस्चर पिक कर लेती हैं और मॉइस्चर पिक करती हैं तो ये तमिलनाडु को खूब सारी Rainfall देती हैं। सो कहेगा कि name state which receive winter rainfall, तो आपका जवाब होना चाहिए तमिलनाडु, ठीक है ना। तमिलनाडु को खूब Winter Rainfall मिलती है क्योंकि ये Rainfall कहां से आया है? ये नॉर्थ ईस्ट Monsoon है। ध्यान दीजिएगा, नाम है नॉर्थ ईस्ट Monsoon winds, ठीक है ना। नॉर्थ के ईस्ट साइड से आ रही है इसलिए नॉर्थ ईस्ट नाम है। और ये तमिलनाडु को Rainfall देती हैं और by the time they reach Kerala they become dry, क्योंकि सारा Rainfall तो यहां दे दिए, जब तक केरला पहुंचेंगे ड्राई हो जाएंगी। समझ गया ना। तो ये है आपका monsoon winds. I hope it is very clear. Clear हो गया होगा तो एक लाइक यहां पर भी बनता है सर के लिए। लाइक देने में तुम लोग बड़े कंजूस हो गए हो भाई आजकल। हाँ, लाइक कर दिया करो, कमेंट कर दिया करो बीच बीच में, ठीक है। आगे बढ़ जाते हैं। ये सारा डिस्क्रिप्शन यहां दिया हुआ है मैंने, बस इसकी लैंग्वेज मेरी है, यस मेरे भाव मेरे हैं, एक्सप्लेनेशन यहां आप चा-, क्या नोट भी चाहते हो आप लोग, क्या कहते हो? हाँ अभी लिखो, यस लिखो तो मैं बताऊंगा नोट्स कितनी आसानी से आपको दे सकता हूं मैं। हाँ यस लिखोगे, हाँ मुझे बताओगे कि आपको नोट्स चाहिए और मैंने जो नोट्स बनाए हैं आप लोगों के लिए वो नोट्स चाहिए तो मुझे बताना, क्योंकि इसका एक्सप्लेनेशन आपको अब लाइफ लॉन्ग याद होने वाला है। ये एक्सप्लेनेशन ही मैं आपको दे रहा था, इसी के वर्ड्स थे जो मैंने अपनी भाषा में बताए हैं। क्या ये नोट्स चाहते हैं? नोट्स चाहते हैं तो अभी लिखो यस। हाँ, जरा सा आप लोग देखते रहिए कि कमेंट बॉक्स में यस आ रहा है कि नहीं आ रहा है, और मुझे बताइएगा। देखता हूं कि आप में से कितने मेरे Superstars ऐसे हैं जो लाइव अभी बैठे हैं और वो यस लिख रहे हैं नोट्स के लिए। मैं आपको सोल्यूशन दूंगा वीडियो के एंड में कि नोट्स कैसे और कहां देने वाला हूं मैं आपको। चलिए स्टार्ट करते हैं। फोर सीजन्स की बात करते हैं। हमारे इंडिया में, हमारे इंडिया में जो चार सीजन्स हैं उनमें सबसे पहले सीजन की बात करते हैं हॉट एंड ड्राई सीजन, जिसको हम समर सीजन के नाम से जानते हैं। इसका month usually March to May हो गया है, ठीक है। हालांकि आप मई और जून भी इंक्लूड कर सकते हैं। जबकि हॉट एंड वेट सीजन, देखिए वेट आ गया है, यह है रेनी सीजन जो चल रहा है, करंट सीजन आपका यही चल रहा है। अभी मैं और आप इसी सीजन में हैं। नाम है south west monsoon season, June to September तक चलने वाला सीजन है, ठीक है। ये चल रहा है सीजन अभी हम लोग का करंट डेट में। और Retreating Monsoon है, जब Monsoon क्या करने लगेगा, साउथ वेस्ट Monsoon लौटने लगेगा, हम इसका नाम देंगे क्या, Retreating Monsoon. नाम है अक्टूबर और नवंबर के मंथ में। And last but not the least, dry, cold and dry winter season. Dry इसलिए लिखा है, ठंडी भी होगी और बारिश भी नहीं पड़ेगी, इसीलिए इसका नाम है कोल्ड एंड ड्राई। कब पड़ता है? December to February. तो ये चार बेसिक सीजन्स हैं। आइए थोड़ा सा इनके बारे में जानें। जब आप हॉट ड्राई सीजन की बात करते हो तो आप समर सीजन की बात करते हो। और समर क्यों होता है इंडिया में? क्योंकि हम लोग हैं ट्रॉपिकल कंट्री, और ट्रॉपिक्स में जब सन डायरेक्टली ओवरहेड हो जाता है, ठीक है, ट्रॉपिक्स में जब सन डायरेक्टली ओवरहेड हो जाता है, हम लोग के यहाँ समर सीजन हो जाता है, है ना। हम नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में हैं। और क्या क्या लोकल winds ब्लो करती हैं, one word question, short question इस पे बनता है, थोड़ा ध्यान से देखिएगा। लोकल winds सबसे पहले नॉर्थ में जो ब्लो करने वाली winds है उसका नाम है लू। हाँ, आपकी मम्मी पापा कहते होंगे बेटा गर्मी है, लू में मत निकलो, लू लग जाएगी। क्या कहते हो? बोलती है मम्मी आपकी? मेरे यहाँ तो आज भी बोला जाता है। हाँ, मैं कितना ही बड़ा हो जाऊं, मेरी मम्मी तो आज भी मुझे मना कर देती है गर्मी बाहर निकलने से। कैप पहन के जाओ, है ना, अगर बहुत ही अर्जेंट है तो पूरा वो क्या कहते हैं, क्या प्याज लेके पॉकेट में, पता नहीं बहुत सारे टोटके करते हैं, पानी पी के जाओ, कहती है कि नहीं आपकी मम्मी? तो लू लग जाएगी। अब याद रखोगे, ठीक है ना। लू कहाँ मिलती है और कैसी winds होती है? लू एक लोकल विंड है, एक कैसी winds होती है? स्ट्रॉन्ग एंड डस्टी विंड है, बहुत तेज चलने वाली गर्म हवा है। धूप में यस मत निकलो, क्यों? क्योंकि लू लग जाएगी। कहां ब्लो करती है? नॉर्दर्न और नॉर्थ वेस्ट इंडिया में, याद रखिएगा, साउथ इंडिया में नहीं मिलेगी, ठीक है। लू winds क्यों पैदा होती है? मैंने कहा हाई टेम्परेचर की वजह पैदा होती है। क्यों? जब टेम्परेचर 45 से 50 डिग्री, ध्यान दीजिएगा, कब ब्लो करती हैं? जब टेम्परेचर 45 से 50 डिग्री का बीच में चला जाता है, जो कि आपको मालूम ही है, नॉर्थ में बहुत कॉमन है ऐसा, कॉन्टिनेंटल टाइप का climate है ना, तो इस समय हीट स्ट्रोक कॉज करती है, लू लग जाती है, हम लोग हीट स्ट्रोक बोलते हैं इसको।
बहुत प्रॉब्लम होती है हीट स्ट्रोक में, सर भारी होता है, बीमार हो जाते हैं हम लोग। दूसरी winds क्या होती हैं? हाँ, कुछ टॉर्नेडो लाइक winds भी ब्लो करती हैं जो डस्ट स्टॉर्म्स होते हैं बेसिकली। तो पहला इंपॉर्टेंट मैंने लोकल विंड बता दिया, समर में ब्लो करने वाली है लू। दूसरी विंड बात करते हैं जो आपको मिलेगी, याद रखिएगा आपको प्लेसेस भी याद रखनी है, क्या विंड है ये पहचानना है, ध्यान दीजिएगा। लोकल विंड पहचान, लोकल विंड वो winds होती है ना जो किसी लोकल एरिया में ही ब्लो करती हैं, किसी लोकल एरिया में ब्लो करती हैं और किसी पर्टिकुलर मंथ में ही ब्लो करती हैं और उसके बाद वो पूरे साल भर नहीं रहती हैं, इसीलिए उनका नाम है local winds. They blow over a small area over a particular period only. अब आता है अगला नाम है एक ऐसी विंड जो तेज तूफान लाती है, बिजली कड़कती है, स्ट्रांग हवा होती है, तेज बारिश लाती है, और ये winds सिर्फ दो बड़े स्टेट्स में पाई जाती है, आसाम और वेस्ट बंगाल में। और आसाम और वेस्ट बंगाल में इसका नाम रखा गया है काल बैसाखी। बैसाख के महीने में, जी ठीक सुनिएगा, हमारा हिंदी मंथ है बैसाख, हमारे भारत में एक हिंदी मंथ आता है, हिंदी जो महीने आते हैं ना, बैसाख, आषाढ़ है ना, वैश, बैशाख, तो बैशाख नाम का मंथ है, इस मंथ में ये काल लाती है, तबाही लाती है, इसीलिए इसका नाम है काल बैसाखी। क्या बोलते हैं? Calamity in the month of Baisakh, Baisakh के मंथ में क्लेमिटी लाने वाला, क्या नाम है इस विंड का? काल बैसाखी, क्योंकि बैसाख के महीने में ये तबाही लाती है, हैवी रेन लाती है, थंडर लाती है, बिजली कड़कती है बहुत। पर याद रखिएगा ये विंड बहुत अच्छी है, ये भी लोकल विंड है पर ये अच्छी विंड है। क्या नाम दिया हमने इसका? नाम है काल बैसाखी। काल बैसाखी को जरा सा आपको हाँ हाईलाइट कर दूं। अगली विंड हम लोग करने जा रहे हैं जो सिर्फ आसाम में मिलेगी। आसाम में ब्लो करने वाली ये विंड का नाम है बारडोली चेरास। हाँ हाँ अच्छा, कई बार उसको प्रोनाउंस ऐसे भी करते हैं, चेरा ना बोल करके चेहरा बोल देते हैं। आप प्रोनाउंसिएशन के लिए मुझे माफ कर दीजिएगा, जैसा चाहें आप कर सकते हैं। देखिए C H H E R H A, चेहरा। ये भी क्या होती है? ये भी एक तरह के स्टॉर्म्स होते हैं। स्टॉर्म मतलब होता है तेज तूफान होता है ये, पर इसका एरिया स्पेसिफिक है। कहां ब्लो करती है ये? ये आसाम में ओरिजिनेट करती है, ठीक है, आसाम में ब्लो करती है। और ये winds आसाम में ब्लो करती है और छोटा नागपुर रीजन में ब्लो करती है। अक्सर ये winds क्या करती हैं? बहुत Rainfall लाती हैं। तो ये दोनों ही winds, काल बैसाखी और बारडोली चेरास, दोनों ही Rainfall लाती हैं, दोनों ही स्ट्रॉन्ग winds होती हैं, दोनों ही तेज गति से बारिश लाती हैं। और स्टेट कौन कौन सा नाम बढ़ा दिया मैंने, अब देखिए, अब मैंने तीन स्टेट कर दिए। क्या नाम दे दिया? आसाम, वेस्ट बंगाल और उड़ीसा। तीन स्टेट कर दिया, एक से तीन कर दिया। इन तीनों स्टेट में ब्लो करती है बारडोली चेरास, और इनकी, इनकी बारिश, इनकी Rainfall बड़े काम की है। ये जूट और राइस ग्रो करने में मदद करती है वेस्ट बंगाल में, वेस्ट बंगाल में जूट और राइस का सबसे लार्जेस्ट एरिया, याद है कि नहीं है? इंडिया का largest producer of jute West Bengal ही है, ठीक है। तो वेस्ट बंगाल में जूट पैदा करने में मदद करती है ये बारडोली चेरास। और आसाम तो जूट उगाता है, पर सबसे मेन क्रॉप आसाम का जानते हैं क्या है? चाय है। चाय के बागान आसाम में है, ठीक है ना। तो चाय को, टी की खेती में मदद करती है बारडोली चेरास। और लोकल winds बची हैं, घबराइए नहीं, पर नाम याद नहीं किया तो तूने गड़बड़ किया, समझ गया? कोई भी स्टूडेंट, कोई भी मेरा सुपरस्टार इसको मिस नहीं करेगा। अगर मिस किया है तो अपने फ्रेंड्स को शेयर कर देना, क्योंकि this chapter is ultimate chapter and आपको ये चैप्टर बोर्ड में करना ही पड़ेगा, क्योंकि इस पे बेस्ड क्वेश्चन आना ही आना है। आपको चॉइस जरूर मिलेगी, मैं जानता हूं आपको, मैं को चॉइस भी बताऊंगा, आपको बताऊंगा किस तरीके से ज्योग्राफी के पेपर को करना है, बट मैं ये भी बता रहा हूं आपको कि ये चैप्टर अटमोस्ट इंपॉर्टेंट है। चलो, थंडर स्टॉर्म, फिर से बिजली कड़की, थंडर स्टॉर्म, बारिश हुई, कहां हुई? केरला में, कर्नाटका में, दोनों के के, के से केरला, के से कर्नाटका, और यहां पे आई खूब बारिश, बारिश आई, और ये बारिश मैंगो को उगाने के लिए, आम के लिए, चाय के लिए, कॉफी के लिए बहुत बढ़िया है ये बारिश। तीन क्रॉप्स उगाने के लिए करती है। जब ये मैंगो को उगाने के लिए मदद करती है, इसीलिए इसका नाम है मैंगो शावर। कौन सा शावर? याद रखिएगा, ये बहुत हैवी Rainfall नहीं लाती है, ये बता दे रहा हूं। वेरी हैवी Rainfall नहीं तो वरना सारे आम भी गिर जाएंगे <laughs> क्योंकि बहुत ज्यादा तेज अगर अंधड़ चलेगा ना और बहुत हैवी Rainfall होगी तो आम पकेंगे नहीं, गिर जाएंगे। तो लिटिल Rainfall लाती है और ये Rainfall मैंगो को राइपनिंग में मदद करती है, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं? हेल्प इन दी पकने ऑफ मैंगो, राइप करने को, इसीलिए इसका नाम है मैंगो शावर्स। और यही winds जब क्या करती है? टी और कॉफी, स्पेशली कॉफी, क्या चीज? स्पेशली कॉफी के जो ब्लॉसम्स होते हैं, फूल होते हैं, उसको पकाने में मदद करती है, चेरी ब्लॉसम्स बन जाते हैं, ठीक है। कर्नाटका में इसका नाम है cherry blossoms. They are also called as, इस विंड का स्पेशल नाम है चेरी ब्लॉसम इन कर्नाटका। दो नाम दे दिया, एक मैंगो के लिए मैंगो शावर और दूसरा नाम दे दिया चेरी ब्लॉसम्स इन कर्नाटका। दोनों ही एक ही विंड का नाम है, ठीक है, बस पर्पस अलग है। आम के लिए है, आम के खेतों में बढ़ रहे हैं बारिश तो हो गया मैंगो शावर, और अगर चेरी के लिए है, जो चेरी को ब्लूम करने में मदद करती है, हो गया चेरी ब्लॉसम्स। चलो समझ गए ना लोकल winds की महिमा। अब आते हैं साउथ वेस्ट Monsoon winds. मैंने इसके लिए बहुत डिटेल में डिस्कस किया कि साउथ वेस्ट Monsoon winds कहां से ओरिजिनेट करती है, कैसे करती हैं। एक कीवर्ड पकड़ लो बस, जब साउथ वेस्ट Monsoon स्टार्ट करती हैं, ऑनसेट मतलब स्टार्ट करती हैं, तो ये खूब तेज तूफान लाती हैं, बहुत तेज बारिश लाती हैं, और ये स्टार्ट होता है जून के फर्स्ट वीक में, फर्स्ट वीक ऑफ जून। हम इसे स्टार्ट या बर्स्ट ऑफ Monsoon कहते हैं। कीवर्ड क्या है? बर्स्ट, फटना, Monsoon का फटना। और याद रखिएगा इसकी शुरुआत केरला से होती है। बट क्या होता है, क्या Monsoon में लगातार बढ़ती रहती है?
लगातार बारिश पड़ती रहती है क्या? नहीं नहीं नहीं, अरे भाई कुछ दिन बारिश पड़ती है, बीच में कुछ समय का ड्राई स्पेल रहता है, फिर बारिश फिर आ जाती है। तो उस बीच के पीरियड को क्या बोलते हैं जब ड्राई स्पेल रहता है? Rainfall के बीच के पीरियड को बोलते हैं ब्रेक ऑफ Monsoon. हाँ, Monsoon को भी रिसेस चाहिए भाई, लगातार थोड़ा ना पढ़ेंगे क्या रिसेस, है ना। तो इसका नाम रखा गया है ब्रेक ऑफ Monsoon. कब होता है ब्रेक ऑफ Monsoon? मैंने बताया जब Monsoon फॉल करते रहते हैं तो बीच में दो तीन हफ्ते के बाद there is a dry, there is a dry period. क्या होता है, बीच में Monsoon रुक जाता है, बारिश रुक जाती है, और उस रुके हुए टाइम को कहते हैं ब्रेक मिलना। मैं अपनी भाषा में बोल रहा हूं, आपको मिल गया है रिसेस। चार पीरियड पढ़ाई कर ली है, फर्स्ट पीरियड पढ़ाई कर ली है, बाप रे थक गए, भेजा गुल हो गया, तो अब ब्रेक ले लो, रिसेस, और फिर, फिर जुट जाओ। यही होता है ब्रेक ऑफ Monsoon. याद रखिएगा, सबसे पहला स्टेट जिसको बारिश मिलने वाली है, मैं बता चुका हूं, केरला। नेक्स्ट अब आता है हमारे देश में Monsoon दो, मैंने कहा ब्रांचेस में डिवाइड हो जाता है, और डिवाइड इसलिए होता है क्योंकि हमारा इंडिया जो है वो टेपरिंग इन दी साउथ है, पेनिनसुलर रीजन है ना, इसीलिए। और एक अरेबियन सी ब्रांच है और दूसरी है बे ऑफ बंगाल ब्रांच। इन दोनों का बहुत डिटेल मैंने आपको मैप में शो कर दिया है। अब आता है Retreating Monsoon. कौन सा Monsoon? Retreating, जब साउथ वेस्ट Monsoon वापस आ रही हैं। कब? जब लैंड में होगा हाई प्रेशर और सी में होगा लो प्रेशर। तो जब ये winds क्या करती हैं, लौट के आ रही होती हैं, हम इसको कहते हैं Retreating Monsoon. याद रखिएगा, Retreating Monsoon हमारे देश में October November के मंथ में होता है, ठीक है। इस समय टेम्परेचर अचानक बहुत हाई हो जाता है और ह्यूमिडिटी भी बहुत ज्यादा होती है, बहुत ऑप्रेसिव वेदर होता है, हाँ बहुत चिड़चिड़ा वाला वेदर होता है, क्योंकि मौसम बहुत फेवरेबल नहीं होता है, क्योंकि ये winds ऑफशोर winds हैं, अर्थात जमीन से जमीन पे ब्लो करने वाली winds हैं, ये winds ज्यादा बारिश नहीं लाती हैं। So it is commonly known as October heat. October के महीने में असा-, अचानक, अचानक आसमान क्लियर होने की वजह से एंड टेम्परेचर हाई होने की वजह से एंड नो Rainfall होने की वजह से ह्यूमिडिटी, ह्यूमिडिटी जो होती है वो, वो चेंज हो जाती है, राइज हो जाती है। हम लोग कहते हैं इसको अक्टूबर हीट। चिड़चिड़ा सा वेदर होता है बहुत ही, ठीक है। आसमान मैंने बता दिया ना, क्लियर रहता है इस समय हाई टेम्परेचर की वजह से। अब एक टर्म आता है साइक्लोन। देखना चाहते हो साइक्लोन कैसा होता है? आओ साइक्लोन दिखाते हैं तुम्हें। हाँ, साइक्लोन कुछ इस तरीके से होता है, ध्यान से देखिएगा। साइक्लोन कुछ इस तरीके से होता है। मैं आपके लिए साइक्लोन बना रहा हूं। साइक्लोन के लिए एक सेंटर में लो प्रेशर होता है और उसके चारों तरफ होते हैं हाई प्रेशर रीजन्स। तो विंड हमेशा, विंड हमेशा ब्लो करती है from high pressure to low pressure. तो ये विंड्स हर दिशा से कहां आ रही है? बीच की तरफ। तो ये विंड्स चक्रवाती हवा बन जाएगी, गोल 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 गोल। आपने मैप में भी देखा होगा, है ना, round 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 wind आ रही है, ये इस वजह से आ रही है। चारों तरफ है हाई प्रेशर, बीच में है extreme low pressure, and this and this causes yes sudden loss of life also. याद रखिएगा, कहां आते हैं ये ट्रॉपिकल डिप्रेशंस, कहां ये पैदा होते हैं लो प्रेशर सिस्टम। हमारे देश में ये लो प्रेशर सिस्टम डेवलप होते हैं बे ऑफ बंगाल में। बे ऑफ बंगाल में डेवलप होते हैं। क्यों होते हैं? क्योंकि change in the heat and moisture, है ना, लोकल टेम्परेचर के हीट और मॉइस्चर कंडीशन के चेंज होने से ये, ये लो प्रेशर सिस्टम डेवलप होते हैं। कहां डेवलप हो रहा है? मैंने बताया बे ऑफ बंगाल में डेवलप हो रहा है। और किस मंथ में डेवलप हो रहा है? नवंबर और दिसंबर में। और इस समय लाता है भारी तबाही। साइक्लोन खतरनाक चीज है, याद रखिएगा। साइक्लोन से अंडमान रीजन, है ना, the region between 12 to 17 degree, और बे ऑफ बंगाल का रीजन जहां पर बहुत सारा लाइफ का लॉस होता है, प्रॉपर्टी का लॉस होता है और हैवी हैवी Rainfall होती है ईस्टर्न कोस्टल रीजन पे। उड़ीसा नाम का नाम सुना होगा स्टेट आपने ना, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, भयंकर बारिश होती है, ठीक है ना। कर्नाटका का रीजन बहुत बहुत भीषण बारिश होती है, बहुत तबाही होती है। नाम है ट्रॉपिकल साइक्लोन्स क्योंकि ये डिप्रेशंस होते हैं, समझ गए। अक्टूबर हीट अभी डिस्कस कर चुका हूं। अगला आ गया नॉर्थ वेस्ट Monsoon. मैंने बहुत डिटेल में नॉर्थ वेस्ट Monsoon मैप में भी दिखाया था आपको, है ना। जब लैंड से विंड ओरिजिनेट करेगी सी तक जाएगी, नाम हो जाएगा नॉर्थ ईस्ट Monsoon. अब आता है Rainfall. हमारे देश में जो Rainfall है, याद रखिएगा, वो इक्वल नहीं है। एक सबसे बड़ी समस्या क्या है हमारे देश में, Winter में Rainfall बहुत कम पड़ती है। Winter में ह्यूमिडिटी, बारिश कम होती है। Winter में एंटी साइक्लोनिक winds चलती हैं। क्या? साइक्लोन का उल्टा, जिसमें लो प्रेशर चारों तरफ होता है। ध्यान दीजिएगा, लो प्रेशर ऑल साइड्स में है और बीच में है हाई प्रेशर। तो winds क्या हो रही हैं? winds आउटवर्ड निकल रही हैं। तो चारों तरफ जब winds चले जाएंगी तो क्या होगा? वेदर काम डाउन हो जाएगा, ठीक है ना। और ऐसा होता है विंटर्स में, ठीक है ना। एंटी साइक्लोनिक Rainfall की चांसेस उल्टा कम हो जाती हैं। आता है डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ Rainfall की बात करोगे तो इंडिया को चार रीजन में डिवाइड किया गया है। मैं अगर रीजन पूछूंगा कि कहां का Rainfall इंडिया में मिलती है, तो एक हैवी रीजन है जहां पे वेरी हैवी Rainfall होता है। आप इसका एग्जांपल कर सकते हो western region of western Ghat, है ना, western region of western Ghat मैंने मैप में भी दिखाया था। कुछ एरिया ऐसी होती है जहां मॉडरेट Rainfall होती है। हाँ, आप कह सकते हैं रीजन ऑफ केरला, है ना। और क्या कर सकते हैं जहां पे Rainfall 50 से 100 सेंटर होती है। ये रीजन है UP, specially western UP, western UP, Bihar.
यहाँ पे Rainfall यही होती है। हमारे यहाँ बनारस में भी हम लोग इस कैटेगरी में आते हैं, बनारस मेरे ऐसी कैटेगरी में आता है। और एक एरिया और होती है जहाँ पे Rainfall बहुत कम पड़ती है, हाँ आप इसके लिए राजस्थान कर सकते हो, इवन कश्मीर भी, पता नहीं आपको मालूम है कि नहीं, कश्मीर में भी बहुत हैवी Rainfall नहीं पड़ती है, कश्मीर भी स्कैंटी Rainfall वाले रीजन में आता है। आइए last topic of the entire chapter, last topic करने जा रहे हैं, ठीक है, डटे हो ना, क्या बात है, सुपर। इसीलिए मैंने आप लोगों का नाम सुपरस्टार रखा है, क्योंकि सुपरस्टार का मतलब होता है वो जो थके नहीं, थमे नहीं, रुके नहीं, झुके नहीं, और पूरी तैयारी के साथ क्या करेगा, यस, मेहनत करेंगे। और मैंने पहले ही आपके लिए टारगेट सेट कर दिया है कि बिफोर, बिफोर अगस्त अर्थात September के लास्ट में हम पूरा सिलेबस आपका फिनिश कर देंगे, वो भी as per the latest session 2022 to 23। हाँ, ये मेरा प्रॉमिस है आप लोगों के साथ। सारे, सारे सब्जेक्ट्स, मेन सब्जेक्ट्स की बात नहीं कर रहा हूं, सारे सब्जेक्ट्स मैं आपके फिनिश करा दूंगा। आपके सारे सब्जेक्ट्स September के लास्ट में हम पूरा फिनिश करा देंगे। एक भी सब्जेक्ट, वो भी ऑप्शनल सब्जेक्ट की बात कर रहा हूं, वो भी आपका नहीं छोड़ेंगे। जैसा हम हमेशा करते हैं, आपके सारे सब्जेक्ट्स को एक ही चैनल, एक ही प्लेस में कवर करते हैं। नाम है Sir Tarun Rupani, ठीक है। तो बने रहिएगा, क्योंकि जब तक आपका प्यार, आपका विश्वास है, तब तक ये चैनल चलेगा। तो फीचर्स ऑफ द Rainfall, हमारे देश में Rainfall के कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। कैसा कैरेक्टरिस्टिक्स है कि हमारी जो Rainfall होती है वो ज्यादातर तीन महीने के अंदर ही आ जाती है। ज्यादातर बारिश क्या होती है, तीन महीने से, बाकी साल भर ड्राई रहता है। ये बड़ी अजीब की कंडीशन है। हमारे यहाँ Rainfall का लगभग सत्तर परसेंट Rainfall इसी तीन महीने में मिल जाती है। और जबकि हमारे यहाँ टाइप ऑफ Rainfall कैसी ज्यादा पाई जाती है, रिलीफ Rainfall। रिलीफ Rainfall वो एरिया होती है जहां पर क्या होता है, एक माउंटेन बैरियर होता है। फिर से सुनिए, एक सी या वाटर बॉडी के पास एक माउंटेन बैरियर होता है और इसकी वजह से क्या होता है, विंड राइज होती है। इसकी वजह से विंड राइज होती है और बारिश मिलती है। ऐसी Rainfall को कहते हैं हम लोग relief rainfall, a rainfall which is caused by a mountain barrier. हमारे देश में सबसे मेजर Rainfall यही होती है, ठीक है। आप उसको जानते हैं, यहाँ पे विंडवर्ड साइड होता है और यहीं सबसे ज्यादा Rainfall पड़ती है, और पीछे वाले साइड को हम लोग लीवर्ड साइड कहते हैं, सबसे कम Rainfall यहाँ पड़ती है। और हमारे देश में बहुत कम Rainfall होती है जो कि साइक्लोनिक टाइप की है, हमने दिखाया था ट्रॉपिकल साइक्लोन्स के बारे में, और कन्वेंशनल टाइप ऑफ Rainfall, ये दोनों बहुत कम होती है। सबसे मेजर Rainfall है रिलीफ, जो कि इस टाइप की Rainfall होती है। सारा वेस्टर्न घाट आपने देखा था, ईस्टर्न घाट देखा था, इसी पे डिपेंड करता है। और हमारे यहाँ Rainfall की क्वांटिटी और टाइम, ओहो, इस पे तो भरोसा ही नहीं कर सकते। Rainfall तो हमारे यहाँ इरेटिक है, एकदम भरोसे लायक नहीं है, धोखा दे देती है। और हमारा देश एग्रीगेरियन कंट्री है, अर्थात Rainfall डिपेंडेंट कंट्री है, खेती पे निर्भर कंट्री है। और Rainfall अच्छी मतलब हमारी इकोनॉमी अच्छी, मतलब भारत की तरक्की अच्छी।
और आपका प्यार अच्छा। तो thank you and love you. हो तो लाइक प्रेस कर देना, और मैंने जो पूछा है बीच बीच में कमेंट करते रहना। मैं समझूंगा आपका प्यार, आपका विश्वास मुझ पर जमा हुआ है और आपके ही विश्वास से ये चैनल चल रहा है। और आपने जैसा कहा अब तक, हाँ आप अपने सीनियर से भी पूछेंगे तो आप लोगों ने जैसा कहा हमने वैसा ही बनाया। ये नाम भी Superstars आप ही ने दिया है और मैं चाहूंगा इस नाम की महिमा, इस नाम का प्यार बना रहे। और Sir Tarun Rupani आपके लिए डेडिकेटेड हैं, आपके सारे सब्जेक्ट्स को कवर कराने के लिए मैं प्रतिबद्ध हूं, बॉन्डेड हूं। सो मिलते हैं अगले लेसन्स में, but please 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 please, क्योंकि अभी ये नया बैच बना होगा आप लोग का, इस साल के आप नए बैच वाले सारे होंगे, तो प्लीज अपने क्लासमेट्स को शेयर कर दो। इतना तो सर के लिए बनता है, क्या कहते हो? इतना तो मेरे लिए आप कर ही सकते हो। तो प्लीज अपने प्यार को, विश्वास को क्या करिए, फैलाइए, सारे बच्चों तक, सारे क्लासमेट्स तक पहुंचा दो। और मैं प्रॉमिस करता हूं ये सारे नोट्स आपको मिलते रहेंगे। नोट्स मिलने के लिए मैंने एक व्हाट्सएप ग्रुप बना रखा है सुपरस्टार नाम का, उसको ज्वाइन कर जाओ। और दूसरा तरीका क्या है, एक टेलीग्राम चैनल भी मैंने बना रखा है, वो भी सुपरस्टार नाम से है। ये दोनों सुपरस्टार चैनल और जो टेलीग्राम चैनल है उसमें भी मैं नोट्स दे दूंगा, और, और व्हाट्सएप ग्रुप भी है superstar. So thank you and love you. Everything is absolutely free. मैं किसी तरह के कोई भी लाइव सेशन या अदर क्लासेस का कोई भी चार्जेस नहीं लेता हूं। Absolutely everything, every lesson is free. So thank you and love you and God bless you. मिलते हैं अगले लाइव लेसन में इसी भरोसे के साथ कि आपने अपने सारे क्लासमेट्स को अब।